हेलो यूट्यूब मेरे नाम है पंकर स्वाकुर आप देख रहे हैं पंकी मुजिक चैनल आज मैं आपको बता हुआ कि पांच मिनट से भी कम समय में आप किस तरह से एक आपको उन सेंपल्स का लिंक जो है इस वीडियो के दिसक्रिप्शन में मिल जाएगा जहां से आप उने फ्री आफ कॉस्स डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए करते हैं शुरू आज के वीडियो से आम यूजिंग अबल्टन लाइव नाइन यहां पर और जैसा कि मैं आपको बताया कि हम एक कॉर्ड प्रोड बनाएंगे तो सबसे पहले हमें कुछ साउंट्स चाहिए आप कोई भी साउंड यूज कर सकते हैं अपनी चॉइस के यहां पर मैं जो साउंड्स यूज कर रहा हूं वो मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले आपको चाहिए एक किक का लूप मैं रेकमेंड करूँआ कि अपना जो है समय वेस्ट ना करें कोई भी लूप आप यूज कर सकते हैं रेडिमेट बहुत सारे लूप्स अवेलिबल हैं हाई क्वालिटी के आप उनको यूज कीजिए मेरे पास जो लूप है वो कुछ इस तरह से साउंड करता है उसके बाद कॉर्ड प्रोग्रेक्शन बनाने के लिए मैं जातर यूज करता हूँ प्लक का साउंड और मेरे पास है नेक्सिज विएस्टी जहां पर मेरे पास जो साउंड मैंने चूज किया है वो कुछ इस तरह से साउंड करता है उसके बाद आपको चाहिए एक लीड साउंड जो कि आपके प्लक साउंड के साथ फिल करेगा आप उसको लेयर जब करेंगे तो आपको लीड का एक साउंड चाहिए होगा आम यूजिंग नेक्सिज वंस अगेन और जो साउंड है वो कुछ इस तरह से साउंड करता है उसके बाद मैं यूजिज कर रहा हूँ एक बेस साउंड बेस के लिए मैंने यूजिज कि है स्पायर और उसके बाद सबसे लास्ट में हम बनाएंगे एक सब बेस अपने लो एंड को फिल करने के लिए और सब के लिए मैं यूजिज कर रहा हूँ स्पायर ठीक है आप देख सकते हैं MIDI clips सारे खाली हैं कोई data नहीं है अब यहां से मैं data यहां पर MIDI clips के अंदर chord production बनाना शुरू करूँआ तो आप मुझे follow कीजिए और I hope कि आपको चीज़े जो है वो easily समझ में आ जाएंगी so let's begin सकते हैं झाल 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 यंद झाल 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 तो आज के वीडियो के लिए सिर्फ इना ही. I hope you guys enjoyed it. Please give me a thumbs up and subscribe to my channel if you would like to see more and more videos like this. Thank you so much for watching my channel and my video. Take care of yourself. Good bye.